हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको Time Renegades ये मूवी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये time travel murder mystery movie है। इसमें दो कैरेक्टर हमारे, एक कॉप और एक टीचर, ये दोनों अपनी प्रेमिका को बचाने की कोशिश करते हैं। ये दोनों अलग अलग टाइम पीरियड में होते हैं, पर फिर भी ये अपने ड्रीम्स के थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो चलिए इस अमेजिंग मूवी को एक्सप्लेन करने स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है और हमें थर्टी फर्स्ट दिसंबर दिखाया जाता है। ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2014 में भी है और 1982 में भी है। अब हम देखते हैं कि 2014 का जो थर्टी फर्स्ट है वह हमारा मेन कैरेक्टर है, ये एक detective होता है, इसका नाम है किम। वह एक कल्प्रिट को पकड़ने के लिए आया हुआ होता है। एक स्ट्रीट पर होते हैं जहां वो आने वाला होता है। जब किम उसको स्पॉट करता है तो दूसरी तरफ से भागने लग जाता है। किम उसके पास पहुंच नहीं सकता। किम का जो कोवर्कर होता है वो एक जगह पर उसे पकड़ लेता है। किम जब वहां पहुंचता है तो इन दोनों में हाथापाई हो रही होती है। जो कल्प्रिट था इसके पास गन भी होती है। किम इसमें जख्मी हो जाता है। इसे अब हॉस्पिटल में ले जाया जाता है। अब मैं आपको 1982 में क्या हुआ था ये बताता हूँ। यहाँ हमें बिग और सुहान दिखते हैं। बिग और सुहान ये दोनों टीचर हैं। आज थर्टी फर्स्ट है और सब सेलिब्रेशन हो रहा है, तो बिग सुहान को एक रिंग देता है। क्या वो उससे शादी करेगी ये उससे पूछता है। ये इसके लिए हाँ कर देती है। ये जब सब हो रहा होता है तब सुहान की बैग लेकर एक आदमी भाग जाता है। बिग भी उसके पीछे पीछे भागता है। वो बैग लेना चाहता है। जब इसे पकड़ लेता है तो इसके पास चाकू होता है जिससे बिग को इंजोर कर देता है। 2015 में किम अब हॉस्पिटल में है। वो अब ठीक हो चुका है। वो हमें उठता हुआ दिखता है और हमसे कहता है, उसी रात मेरा सब कुछ बदल गया। मुझे ड्रीम्स आना शुरू हो गए। मेरे सपनों में एक आदमी मुझे दिखने लग गया। ये बिग ही उसे दिख रहा होता है। अब हमें 83 में बिग और सुहान दिखते हैं। बिग इसका आवाज रिकॉर्ड कर रहा होता है। ये जो बातें करती है ये सब वो रिकॉर्ड कर लेता है। जब सुहान उससे पूछती है कि ये तुम क्यों करते हो, तो वो कहता है कि हमेशा के लिए इस टाइम को मैं फ्रीज करना चाहता हूँ। जब तुम किसी टाइम को रिकॉर्ड कर लेते हो तो हमेशा तुम्हारे साथ ही रहता है। इन दोनों की रिलेशनशिप बहुत ही ब्यूटीफुल होती है। अब ये शादी करने वाले होते हैं तो एक घर बाय कर रहे हैं। जो घर वो लेने वाले होते हैं उसके वरांडे पर वो बैठते हैं। वहाँ का सनडाउन जो होता है ये देखते हैं। बिग फिर कहती है, जब तुम मरते हो तो तुम्हारी जो नेक्स्ट लाइफ है ये सब तुम्हें दिखने लग जाती है। जब तुम मर जाते हो तो ये सब भूल जाते हो। फिर से तुम्हारा जब जन्म होता है तो तुम्हारी जो बेटर हाफ थी यानी कि तुम्हारी प्रेमिका, इसे फिर से तुम ढूंढने लग जाते हो। तुम्हें कुछ भी याद नहीं रहता। वो कहती है कि अगले जन्म में मैं फिर से इसी फेस के साथ तुमसे मिलने के लिए आऊंगी। बिग ने उसे कहा होता है कि अगले जन्म में मुझे detective बनना है। सुहा उसे कहती है कि अगर तुम detective बने तो हम दोनों नहीं मिल पाएंगे। अब हमें 2015 में किम दिखाया गया है। उसका एक सुपीरियर आता है। इस सुपीरियर का नाम कैंग होता है। ये सुपीरियर बहुत ही स्ट्रिक्ट होता है। जब एक आदमी ने एक औरत को हॉस्टेज लिया होता है, उसे लेकर वो भाग रहा होता है, तो वहाँ कैंग और किम पहुंच जाते हैं। वो उस औरत पर गन रखता है पर कैंग उस आदमी को शूट कर देता है।
शूट करने के बाद उसका कंधा वो चेक करता है। किम को ये बहुत ही अजीब लगता है। किम फिर अपना जो फ्रेंड है इससे बातें करता है। ये पूछता है कि ऐसा उसने क्यों किया है। किम का फ्रेंड उससे कहता है कि जो कैंग है इसकी वाइफ मर गई थी। एक सीरियल किलर ने ही इसकी वाइफ को मारा था, पर यह भी इसके पीछे पड़ गया था। एक दिन इसने उसे पकड़ ही लिया था, पर इसे पकड़ नहीं पाया। उसके कंधे पर इसने गोली शूट की थी। क्या वो अभी भी जिंदा है? इसके लिए वो हर आदमी का कंधा चेक करता है। हमें फिर से बीक दिखाया गया है। वो सुआन के साथ रेस्टोरेंट में आया हुआ होता है। वहाँ बिग के स्कूल के बच्चे जुआ खेल रहे होते हैं। ये इसे देखते हैं, पर उन्हें लगता है कि ये चेक करने के लिए नहीं आएगा, पर बिग वहाँ पहुंच जाता है। वहाँ एक शरारती लड़का होता है, इसे वो पकड़ लेता है। नेक्स्ट दिन इसे पनिश करता हुआ हमें बिग दिखता है। ये लड़का उसे पूछता है कि बाकी टीचर्स तो इतने सिंसियर नहीं है, वो इतना अटेंशन तो नहीं देते। वो कहता है कि मैं वैसा नहीं हूँ, तुम्हें एक डायरेक्शन की लाइफ में ज़रूरत है, वो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ। बिग इसके बाद जब खिड़की से देखता है तो वह स्नो पड़ने लग जाता है। जो भी सब बिग देख रहा होता है ये सब कुछ किम को अपने सपने में दिखता है। किम को बिलीव नहीं होता कि ये सचमुच में हो रहा है, पर उस दिन वो रेडियो सुनता है। जो रेडियो जॉकी होता है वो कह रहा होता है, वो कहता है कि हमारे टीचर ने प्रेडिक्ट किया था कि 2015 में एग्जैक्टली इसी डेट पर स्नो आने वाला है। इसका नाम जब वो बताता है तो ये बिग ही होता है। बिग भी अब सपने में किम को देखने लग जाता है। फ्यूचर में जो सब हो रहा है ये बिग को अब मालूम होता रहता है। अपने सपने के बारे में बिग फिर सुहान को बताते हुए हमें दिखता है। वहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स वगैरह भी होती हैं। इन्हें वो कहता है कि फ्यूचर में स्नो कब आने वाला है। यहाँ पे जो बच्चा बैठा होता है वो 2015 में रेडियो जॉकी बन जाता है। इसी वजह से रेडियो पर किम को यह सब सुनाई दिया गया था। बिग और भी फ्यूचर के बारे में बातें करता है। जो स्मार्टफोन होते हैं इसका डिस्क्रिप्शन उन्हें देता है। कोई भी इस पर बिलीव नहीं करता। किम भी अपने फ्रेंड को जो सब हो रहा है ये सब कुछ बताता है। उसका फ्रेंड भी उस पर बिलीव नहीं करता। किम जब एक केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है और सीसीटीवी कैमरा देखता है तो वहाँ उसे सुहान दिखती है। इसे अपने ड्रीम से वो पहचान जाता है। ये बिग की सुहान है। ये फिर सुहान का पता निकालता है, उसका पीछा करने लग जाता है। सुहान इसे पकड़ लेती है और लोगों को बुला लेती है। किम का वॉलेट इसके पास नहीं होता तो इन्हें लगता है कि अबडक्ट करने वाला कोई क्रिमिनल है। ये फिर उसे जब पुलिस स्टेशन में लेकर आते हैं तब इन्हें पता चलता है कि ये detective है। ये सब कैंग देख रहा होता है। अब 2015 की सुहान को पता चल चुका है कि ये detective है, तो ये सब अब डिनर के लिए आ जाते हैं। किम बिलीव नहीं कर पाता कि 2015 की सुहान और उसकी ड्रीम्स की सुहान ये सेम ही है। सुहान के स्कूल का नाम लेता है। वो कहता है कि क्या तुम सचमुच में उस स्कूल में नहीं पढ़ाती है? वो कहती कि नहीं पढ़ाती है, वो दूसरे स्कूल में पढ़ाती है। जब 2015 की सुहान अपने स्कूल में होती है तो उसके वाइस प्रेसिडेंट से पूछती है कि क्या इस स्कूल का नाम अलग था, तो इसे वो कंफर्म करती है। इसे अब सुहान भी इसमें सब में इंटरेस्टेड हो जाती है। स्कूल का जो पुराने ईयर बुक था इसे वो देखती है। इसमें 1983 की सुहान जो टीचर थी ये वो देखती है। इन दोनों का चेहरा सेम होता है। ये सब वो किम को दिखाती है। किम कहता है कि इसके बारे में मुझे इन्वेस्टिगेशन करनी पड़ेगी, ये सब करने के लिए मुझे टाइम लगेगा, तो क्या हम फिर से मिल सकते हैं? इनडायरेक्टली किम सुहान को डेट पर पूछ रहा होता है।
इसके लिए हाँ कर देती है। किम जब इन्वेस्टिगेशन कर रहा होता है तो उसे बहुत सारी चीजें नहीं मिल रही होती है। कैंग फिर उसके पास आता है, उसे कुछ फाइल्स देता है और कहता है कि इन्हें सॉर्ट कर कर देना। इस फाइल्स में 1983 की सुआन के बारे में एक फाइल होती है। इसमें सुआन मर चुकी है ये लिखा होता है। इसका मर्डर हो चुका था। सुआन का मर्डर हो चुका है यह बिग को अपने सपने में पता चल जाता है। इससे बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। 1983 में सुआन जब अपने स्कूल में होती है तो आज बहुत ही देर हो जाती है। जब वो लैब में जाती है तो वहाँ एक लड़की होती है, उसका पैर कांच पर पड़ जाता है, उसकी वजह से वो इंजोर हो जाती है। सुआन उससे पास जाती है, उसे मलहम पट्टी वगैरह करवाती है। इस लड़की से पूछने के बाद वो लड़की कहती है कि यहाँ बुक लेने के लिए आई थी, मुझे लगा यहाँ कोई है तो मैं चेक करने के लिए आई तो मैं इंजोर हो चुकी हूँ। ये फिर से कहती है कि मैंने किसी को यहाँ देखा था। अब बिग को पता चल चुका है कि सुहान मर सकती है, उसने ड्रीम्स में देखा है। तो कल वो फिर से अपने स्कूल में सुहान से मिलने के लिए आता है। वो सुहान से पूछता है कि आज तुम्हारा प्लान क्या है। ये कहती है कि मैं तुम्हें अपना प्लान नहीं बता सकती। ये कहता है कि ऐसा क्या प्लान है। ये बहुत ही ज़्यादा इंसिस्ट करता है तो ये उसका प्लान बता देती है। ये आज वेडिंग ड्रेस देखने के लिए जा रही होती है। बिग कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ आऊँगा। सुहान मानती नहीं, कहती है कि अपशगुन होता है, तुम मुझे वेडिंग से पहले वेडिंग ड्रेस में नहीं देख सकते। बिग इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता। बिग जब फ्यूचर के बारे में बता रहा था तो उसने एक मैच के बारे में भी कहा था जो फ्यूचर में होने वाली है। उसका जो स्टूडेंट था ये सब वो सुन रहा था। जब स्टूडेंट ने मैच देखी तो बिग ने जो स्कोर प्रिडिक्ट किया था यही स्कोर आया। अब बिग को हंड्रेड परसेंट मालूम हो जाता है कि ये जो सपने हैं ये कोई इल्यूजन नहीं है, जो सब हुआ था वो सचमुच में हो रहा है। जो केस फाइल कैंग ने किम को दी थी इसमें बहुत सारी चीजें उसने देखी थी। इसमें वर्कर की स्ट्राइक होने वाली है ये भी बिग को पता चल चुका था। जब ये बाहर आया तो ये हो रहा था। वह हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाता है। बिग ने फाइल में देखा था कि एक जुआरी था, उसने सुआन को मार डाला था। उस जुआरी को फिर बिग ढूंढने लग जाता है। एक जगह पर आता है, उसका नाम लेता है। ये जुआरी फिर वहां से भाग जाता है। बिग उसका पीछा करता है पर इसे ढूंढ नहीं पाता। ये जुआरी भागते भागते सुआन से टकरा जाता है। सुआन के पास बहुत सारे पैसे होते हैं, ये वो देख लेता है। सुआन एक जगह टॉयलेट में जब आती है उसका पीछा करते करते ये वहां पहुंच जाता है। इसके बाद ये जुआरी जब बाहर निकलता है तो बिग से ये टकराता है। इसके हाथ खून से रंगे हुए होते हैं और सुआन की पर्स इसके पास होती है। बिग डर जाता है। एक सुआन को देखने के लिए जाता है तो सुआन मरी पड़ी हुई होती है। जो जुआरी था उसे नेक्स्ट दिन पुलिस पकड़ लेते हैं। बिग भी वहाँ होता है। बिग ये सब जब देख रहा होता है तो ये उसके स्टूडेंट के ही फादर होते हैं। जिस स्टूडेंट को उसने पकड़ा था जुआ खेलते हुए उसका ही ये फादर थे। ये स्टूडेंट फिर बिग के पास आता है। वो कहता है कि मेरे फादर ऐसा नहीं कर सकते, उन्हें फ्रेम किया जा रहा है, जो एक्चुअल मर्डरर है इसे मैं ढूंढ लूंगा। अब हमें फिर से 2015 दिखाया जाता है। ये स्कूल के वाइस प्रेसिडेंट से बात कर रही होती है। ये वाइस प्रेसिडेंट उसे कहती है कि हमने अपना स्कूल का नाम बदल दिया था क्योंकि यहाँ एक बड़ी फायर हो चुकी थी।
यहाँ बहुत सारे बच्चे भी मर गए थे। इसकी एग्जैक्ट डेट वगैरह वो सब कुछ उसे बताती है। जो ये सब इन्फॉर्मेशन है ये सुवान फिर किम को दे देती है। ये जब चेक करते हैं कि उस फायर में कौन से बच्चे मरे थे तो उन्हें पता चलता है कि 1983 की सुवान जो थी उसके ही सब क्लासरूम के बच्चे इसमें मर चुके थे। ये इन्हें बहुत ही सस्पिशियस लगता है। ये जब बात कर रहे होते हैं तो हमें दिखता है कि क्यांग इन दोनों पर नजर रख रहा है। हमें पता है कि बिग हमेशा ऑडियो रिकॉर्डिंग करता है, तो इसकी जो सब रिकॉर्डिंग्स होती है ये अब कैंग के पास है। कैंग जो है ये बिग के रिलेटेड है। जो सब किम को मालूम हो रहा है ये सब चीजें अब बिग को दिख रही है। बिग फिर इस मर्डर के इन्वेस्टिगेशन में लग जाता है। किम फाइल्स में देखता है कि जो गैम्बलर था वो रियल किलर नहीं था, क्योंकि वो मरने के बाद भी एक मर्डर हुआ था। अब बिग को ये पता चल चुका है तो इस इन्वेस्टिगेशन में लग जाता है कि रियल मर्डरर कौन है। जब बिग इस गैम्बलर से मिलने जाता है तो गैम्बलर कहता है कि वह और एक आदमी था, उसने मास्क पहना था, ये उसे कहता है। जब बिग इस क्राइम सीन पर जाता है तो वह उसे मास्क मिल जाता है। जो सब इन्वेस्टिगेशन बिग करता है इस सब की उसने रिकॉर्डिंग की थी। यही रिकॉर्डिंग कैंग के पास है। जो फायर होने वाली थी जिसमें सब बच्चे मरने वाले थे, इसके बारे में अब बिग को मालूम है। बिग को पता है कि जो रियल किलर है वो वहाँ आया होगा। वो सब प्रिपेयर करता है, उसे पकड़ना चाहता है। जो वहाँ पहुंचता है तब ऑलरेडी आग लग चुकी होती है। वो उस किलर को पकड़ सकता है, वो सामने ही होता है, पर इस रूम में जो बच्चे होते हैं वो घायल पड़े हुए होते हैं। इनको बचाना उसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लगता है तो उस किलर को जाने देता है। ये आग तो लग चुकी थी, पर इस आग के बारे में उसे जल्दी पता चल गया था, तो ये जो रूम है ये जलने से बच जाता है। जो फ्यूचर है ये अब चेंज हो गया है, ये किम को दिखता है। जिस बिल्डिंग में आग लग गई थी अब आग नहीं लगी है। बिग जहाँ आग लगी थी वहाँ फिर से गया था। सुआन को उसने जो रिंग दी थी ये उसके पास थी। ये रिंग उसने वहाँ के एक क्लॉक में रख दी थी। किम फिर 2015 में उस जगह पर जाता है। जब वो क्लॉक में देखता है तो वहाँ एक्चुअल में वो रिंग पड़ी हुई होती है। किम सुआन को कॉल करता है और जो फायर थी वो कभी लगी ही नहीं थी। ये गुड न्यूज़ वो सुआन को देता है। ये दोनों आज मिलने वाले होते हैं तो किम उसके लिए डिनर कुक करता है। उसका वेट ही करते रह जाता है और सुबह हो जाती है। सुबह उसे न्यूज़ पर पता चलता है कि सुआन का एक्सीडेंट हो चुका है। उसको जो गाड़ी थी वो खाई में मिल गई थी। जब वह पुलिस स्टेशन में आता है तो सुआन की गाड़ी का जो कैमरा होता है इससे उसे कुछ वीडियो टेप मिलती है। इस वीडियो टेप्स में होता है कि जो मास्क वाला आदमी है इसने इसकी गाड़ी रोक दी थी, इसने सुआन को पकड़ लिया था और उसने उसे मार डाला है। यह हमें इस वीडियो टेप में दिखता है। ये देखकर किम रोने लग जाता है। हमें फिर से 1983 दिखाया गया है और बिग स्कूल में होता है। उसके पास एक लड़की आती है। ये वही लड़की है जिसका पैर कांच पर पड़ा था और ये इंजर हो गई थी। सुआन ने उसकी मलहम पट्टी की थी तो सुआन का हैंकरचीफ इसके पास होता है। ये वो बिग को दे देती है। बिग को मालूम होता है कि इसका भी मर्डर होने वाला है। ये फिर डिसाइड करता है कि इस पर वो नजर रखेगा। जिस एग्जैक्ट टाइम पर ये होने वाला होता है तो वह वो पहले ही पहुंच जाता है। लैब में वो छुपा होता है। ये लड़की वहां आती है। किलर फिर मास्क पहनकर वहां पहुंच जाता है। वहां फिर वो एक गैस क्रिएट करता है जिससे लड़की अनकॉन्शियस हो जाती है।
बिग भी अनकॉन्शियस हो सकता है, इसलिए वो वहां से बाहर निकलता है और खिड़की तोड़ता है। जो किलर था ये सब देखता है और वहां से भाग जाता है। बिग का स्टूडेंट जो गैम्बलर का बच्चा है, इसे सब बच्चे तकलीफ देते हैं। इसके फादर मर्डरर है, इसलिए इसे बुली कर रहे थे। बिग इसे बचा लेता है। वो कहता है कि इसके फादर मर्डर नहीं थे। ये बच्चा सरप्राइज होता है कि बिग ऐसा क्यों बोल रहा है, इसे क्या मालूम पड़ा है। इसके बाद नेक्स्ट सीन में बिग को अरेस्ट करने के लिए पुलिस आते हैं। बिग से पुलिस कहते हैं कि जो मास्क था, जो हर क्राइम सीन पर हमें मिला था, वो तुम्हारे डेस्क पर हमें मिला है। इसे सस्पेक्ट कर रहे होते हैं कि यही किलर है। बिग फिर वहां से खिड़की तोड़ता है और भाग जाता है। ये जब भाग रहा होता है तो जो उसका स्टूडेंट है इसे हेल्प करने के लिए मोटरसाइकिल लेकर आता है। ये दोनों फिर वहां से भाग जाते हैं। अब हमें फिर से बिग दिखता है, वो अपने स्टूडेंट से बात कर रहा होता है। वो कहता है तुम्हारे फादर किलर नहीं है, जो सब बातें हैं उसे एक्सप्लेन नहीं कर सकता, पर उसने ऑडियो रिकॉर्ड कर कर ये सब बातें कही है। ये सब रिकॉर्डिंग वो इस स्टूडेंट को दे देता है। इसका मतलब किम का 2015 में जो बॉस है, जिसका नाम कैंग है, यही ये स्टूडेंट है। बिग अपने स्टूडेंट को कहता है कि और एक लड़की है जिसे तुम बचा सकते हो, उसकी लोकेशन सब कुछ वो उसे दे देता है। अब नेक्स्ट सीन में हमें किम दिखाया जाता है और उसका फ्रेंड उसे कुछ दिखा रहा होता है। वो उसे कहता है कि किलर की गाड़ी हमें दिखी थी, उस गाड़ी में ट्रैकिंग डिवाइस है और इससे हमें पता चला है कि ये गाड़ी अभी भी वही है। किम फिर किलर को ढूंढने के लिए निकल पड़ता है। हमें दिखता है कि जो 2015 की सुहान है ये अभी भी जिंदा है और एक अंडरग्राउंड बंकर में वो बैठी हुई है। वहाँ पे जो किलर है वो भी मौजूद है। सुहान को जब होश आता है तो एक चेयर लेती है और किडनैपर के सर में डाल देती है। किडनैपर को बंद कर कर वहां से भागने लग जाती है। ये जो डोर होता है ये किडनैपर किक करके उसे ओपन कर देता है। ये भी इसके पीछे पीछे भागता है। किडनैपर के एक फोन से सुहान कॉल लगाती है। ये कॉल वो किम को लगाती है। किम कहता है कि मैं भी वही आ रहा हूँ, मैं हॉकिंग कर रहा हूँ, मैं तुम्हें ढूंढ सकता हूँ। सुहान जब रास्ते पर आती है तो किम फिर उसे स्पॉट करता है। उसके पास वो आने वाला होता है, पर ये रास्ते पर होती है तो एक गाड़ी इसे कुचल देती है। इस एक्सीडेंट से अभी वो मर जाती है। इसके बाद फिर सुहान ने जिस मोबाइल से किम को कॉल किया था, इस मोबाइल से इन्वेस्टिगेशन करना किम स्टार्ट कर देता है। ये जो नंबर होता है ये एविडेंस से होता है। किम को फिर कैंग पर शक जाता है। जो एविडेंस होते हैं इसको कैंग ही एक्सेस कर सकता है। कैंग ही किलर है ऐसा उसे लगता है। वो फिर कैंग के घर पहुंच जाता है। किम उसके घर पर जाकर जब देखता है तब किलर को ढूंढने के लिए बहुत सारा स्टडी उसने किया होता है। कैंग की जब वो फैमिली फोटो देखता है तो उसकी वाइफ जो थी ये बिग के स्कूल में थी। किम फिर घर से बाहर निकलता है तो कैंग वहां जाता है। किम कैंग से कहता है कि ये जो मर्डर हुआ था ये बहुत ही अलग तरीके से हुआ था। ये जो मर्डर है ये रियल मर्डरर ने नहीं किया है। 2015 के सुहान को जिसने अगवा किया था ये कैंग था। ये कैंग से पूछता है कि उसने क्यों किया था। कैंग फिर कहता है कि बीक हमें बताता था कि वो फ्यूचर देख सकता है, वो ड्रीम्स देख रहा है। जब मैंने हमारे पीरियड में तुम्हें देखा तो तुम भी सपना देख रहे थे, यानी कि तुम दोनों एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते थे। बिग ने गिव अप कर दिया था। किलर जो था उसे ढूंढने में बिग ने गिव अप कर दिया था।
ये सब इन्वेस्टिगेशन उसने मुझे सौंप दी थी। अगर मैं तुम्हारे जरिए फिर से उसे दिखा पाता कि किलर जो है ये अभी भी जिंदा है तो वह कभी भी इस इन्वेस्टिगेशन को ड्रॉप नहीं करता। तुम भी हमेशा किलर को ढूंढते रहते। कैंग का इसके पीछे अलग मोटिवेशन होता है। इसकी जो वाइफ थी इसको भी किलर ने मारा था। कैंग इस मर्डर की जब इन्वेस्टिगेशन कर रहा था तो उसे मर्डर वेपन मिल चुका था। इसे मर्डर वेपन मिल चुका है तो किलर ने इसे ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर दिया। इसकी वाइफ को अगवा कर लिया और ये मर्डर वेपन उसे लाने के लिए बोला। जब कैंग ये वेपन उसे देने के लिए गया तो इसकी वाइफ को उसने मार डाला। कैंग ने किलर पर गोली चलाई पर वो उसके कंधे पर लगी। वो मरा है या नहीं ये कैंग को नहीं पता। कैंग किलर से ऑब्सेस्ड हो चुका था तो उसे जो इन्वेस्टिगेशन है ये कंटिन्यू चलनी चाहिए ऐसा लग रहा था। टीम को अगर लगा कि किलर अभी भी जिंदा है तो इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू चलती रहेगी, जो किलर है वो पकड़ा जाएगा। ये सब होना चाहिए, इसीलिए सुवान को कैंग ने अबडक्ट कर लिया था। कैंग कहता है कि सुवान को मैं मारने नहीं वाला था, मुझे सिर्फ तुम्हें दिखाना था कि वो मर चुकी है। रोड पे जो एक्सीडेंट हुआ ये बहुत ही गलत चीज़ हो गई। कैंग फिर किम के पास आता है और अपने टीचर बिग को एक मैसेज देता है। उस डेट पर बिग को अपने स्कूल नहीं जाना है क्योंकि वहाँ किलर है। अगर बिग स्कूल पर जाएगा तो किलर उसे मार देगा। ये मैसेज उसे देकर जाता है। कैंग बिग को यह भी कहता है कि मुझे तब मार डालना, अगर तुम मुझे तब मार डालोगे तो मैं इस केस से अब्सेस नहीं हो जाऊंगा। मैंने जो मर्डर किया है ये मुझसे नहीं होगा। अब हमें दिखता है कि बिग को ये सब मैसेज मिल चुका है। इस रात बहुत ही बारिश हो रही होती है। ये कैंग का मैसेज सुनता तो है पर इसे इग्नोर कर देता है। वो अभी भी स्कूल में जाने वाला है। बिग जो है ये यंग कैंग के साथ यानी कि उसके स्टूडेंट के साथ एक जगह पर छुपा हुआ था। वो रात में वहां से निकल जाता है। वो स्कूल में आ जाता है। क्या स्कूल में आने के बाद हमें पता चलता है जो किलर है ये उनका ही बायोलॉजी टीचर है। इस बार बिग ने भी अपने साथ मास्क लाया हुआ होता है। बायोलॉजी टीचर और बिग ये दोनों अब एक दूसरे को मारने लग जाते हैं। बिग उसका गला दबा रहा होता है और फिर उसे पूछता है कि ये सब तुमने क्यों किया था। ये बायोलॉजी टीचर कहता है मुझे ड्रग्स की आदत थी, केमिस्ट्री लैब से मुझे ये सब मिल जाता था। सुहान केमिस्ट्री की टीचर थी तो इसने ये सब देख लिया था। सुहान ने देख लिया है तो उसका जॉब भी जा सकता था, इसलिए सुहान को उसने मार डाला था। एक स्टूडेंट थी जिसने भी ये सब देख लिया था। एक स्टूडेंट थी जिसने भी ये सब देख लिया था। इसको भी मारने की कोशिश इसने की है। ये बायोलॉजी टीचर फिर एक चाकू लेता है और इससे बिग को मारने वाला होता है, तभी वह यंग कैंग आ जाता है। कैंग फिर बायोलॉजी टीचर को खिड़की से बाहर फेंक देता है। बायोलॉजी टीचर जिस लड़की को मारने वाला था, कैंग वो सही है या नहीं ये देखने के लिए जाता है। वो कुछ भी हर्ट नहीं हुई होती है। बिग वहां से बाहर निकल रहा होता है तो बायोलॉजी टीचर फिर से ऊपर आ जाता है। वो एक चाकू लेता है और बिग को मार देता है। बिग और बायोलॉजी टीचर अब दोनों एक दूसरे से बहुत ही झगड़ते हैं। ये एक दूसरे को मारते मारते टेरेस पर आ जाते हैं। यहाँ बहुत ज्यादा बारिश हो रही है। बिग के पास एक हैंडकफ होता है। इस हैंडकफ से इस बायोलॉजी टीचर को पकड़ लेता है। उसे घसीटता घसीटता एक पोल के पास लेकर जाता है। ये जो पोल होता है ये लाइटनिंग को कैप्चर करता है। इसे मालूम होता है कि आज बिजली इस पर गिरने वाली है। ये किलर को वहां से बांध देता है और ये बिजली उस पर गिर जाती है। ये किलर स्लैश बायोलॉजी टीचर यही मर जाता है।
कैंग बिग को देखने के लिए आता है, पर इसी टेरेस पर बिग भी मर जाता है। जिस लड़की को कैंग ने अब बचाया था, यही उसकी वाइफ बन जाती है। अब हमें नेक्स्ट सीन में फिर से 2015 दिखाया जाता है। किम जब नेक्स्ट दिन अपने जॉब पर जाता है तो उसे कोई भी पहचानता नहीं। उसका जो फ्रेंड था वो सीनियर बन चुका है। किम जब टीवी पर देखता है तो बिग का एक स्टूडेंट बहुत ही बड़ा एंटरप्रेन्योर बन चुका है। बिग ने उसे सेलफोन के बारे में कहा था तो उसके स्टूडेंट ने इसमें इन्वेस्ट किया था, तो अब वो बहुत ही बड़ा अमीर बन चुका है। किम को यहाँ पता चलता है कि वो detective है ही नहीं। वो फिर स्कूल पहुंचता है। स्कूल में पहुंच जाने के बाद सुआन उसे दिखती है। सुआन और इसकी रिलेशनशिप है ये उसे पता चलता है। ये दोनों इसी स्कूल में पढ़ाते हैं। किम जो है ये म्यूजिक टीचर है और सुआन जैसे पहले थी उसी तरह से केमिस्ट्री टीचर है। किम फिर इसे हक करता है। जब वह स्कूल में पहुंचता है उसे फिर कैंग दिखता है। कैंग भी इसी स्कूल में टीचर है। जिस तरह से अच्छी शिक्षा बिग अपने स्टूडेंट को देता था, उसी तरह से कैंग भी अपने बच्चों को बहुत ही सही तरीके से पढ़ाता है। अब जैसे हमने मूवी के फर्स्ट में देखा था कि बिग और सुआन दोनों अपना घर देखने के लिए गए थे, इसी तरह से किम और सुआन भी उसी घर को देखने के लिए जाते हैं। ये दोनों फिर से वरांडे पर बैठते हैं तो सुआन फिर से वही बात करती है। वो कहती है कि जब हम मर जाते हैं तो नेक्स्ट जन्म में हम क्या है ये हमें दिखता है। यही जो सब है ये इन दोनों के साथ हो रहा था, यानी कि बिग ही है, मरने के बाद वो किम बन चुका है। सुहान भी फिर से बॉर्न हुई थी और उसी चेहरे के साथ वो वापस आ चुकी है। 1983 में बिग और सुहान एक दूसरे से मिल नहीं पाए थे, पर इस बार किम और सुहान एक नए जन्म में मिल चुके हैं। ये दोनों सेम ही है, इसी वजह से एक दूसरे की ड्रीम्स उन्हें दिखाई दे रहे होते हैं। बहुत ही अलग अलग टर्न्स के साथ मूवी थी, पर ये बहुत ही अमेजिंग मूवी थी। यही हम हमारा आज का वीडियो कंप्लीट करते हैं।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी मूवीज़ लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकॉन दबाना मत भूलिएगा। हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।